दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं, देखकर पहचान गए होंगे, यह है Gol mirch. विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके और आप उस वीडियो को देख सको। दोस्तों, सबसे पहले इसको अपच में किस तरह प्रयोग करते हैं उसको आपको मैं बताता हूँ। एक चम्मच Gol mirch गरम कर कूट लें और एक गिलास पानी में तीन मिनट तक उबाल लें। उसमें एक मुट्ठी तुलसी पत्ता डालकर आग पर से उतार दें और ढक्कन लगाकर पाँच मिनट तक रख दें। एक कप दिन में दो बार सेवन करें। सर्दी खांसी फ्लू होने पर एक चम्मच Gol mirch में एक चम्मच घी मिलाकर भूंज लें। उसको दो चम्मच चीनी के साथ पीस लें। एक मुट्ठी बराबर हर दस मिनट पर खाते रहें। Gol mirch का आधा चम्मच चूर्ण एक पके हुए केले के साथ अच्छी तरह मिला दें। उसको तीन बार सेवन करें। मलेरिया में आधा चम्मच Gol mirch, एक चूर्ण एक कप पानी में उबालकर एक एक कप प्रत्येक दो या तीन घंटे पर पाँच से सात दिनों तक सेवन करें। भोजन के लिए केवल हल्के तरल चीज़ ही लेना है। पुराना मलेरिया में एक बड़ा चम्मच Gol mirch कूटकर दो गिलास पानी में उबालकर आधा गिलास काढ़ा तैयार करें। उसको रात भर आठ बारह घंटे ठंडा होने दें। सवेरे छान कर खाली पेट सेवन करें। एक खुराक तैयार कर शाम को भी पी सकते हैं। जिनको पेप्टिक अल्सर है, इस दवाई का सेवन ना करें। बुखार में, बुखार अगर आपको आ रहा है, एक चम्मच तुलसी के पत्ते का रस, एक चौथाई चम्मच Gol mirch का चूर्ण मिला दें और थोड़ा शहद मिलाकर दिन में दो बार सेवन करें। जिसको अगर तंबाकू का लत है और वो छोड़ नहीं पा रहे हैं, उसके लिए दो या तीन Gol mirch चबाकर उसका रस पी जाए। पूरे शरीर पर खुजली हो, हो जाने पर 100 मिलीलीटर नारियल का तेल में एक चम्मच Gol mirch का चूर्ण डालकर एक बार उबाल दें और देह पर लगाएं। जिसको अगर हैजा है, Gol mirch, हींग और अफीम 20-20 ग्राम पीस कर लें। उसमें सोलह गोली तैयार करें और इसका मात्रा है एक गोली हर दो घंटे हर दो घंटे में लेना है। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।